Hello friends, Morya electronic channel पे आप सभी का स्वागत है। आप इस चैनल पे नए हैं और आप सभी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस अपनी मनपसंद वस्तु के बारे में ऑल इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और हाँ, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। So let's begin.
So guys, इस वीडियो में हम L G की तैंतालीस inch smart L E D T V देखेंगे। इसका मॉडल नेम आप देख सकते हैं forty three L M five six zero zero P T C. इस वीडियो में हम L G के तैंतालीस इंच ब्रांड टीवी देखेंगे। सो गाइस, आप अगर बजट टीवी खरीदना चाहते हैं तो चालीस इंच के मर्फी एंड तोशिबा, ये दो इन दो कंपनीज के वीडियो में जल्द ही इस चैनल पर अपलोड करूंगा। आप अगर ब्रांड टीवी खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए। L G का one of the best model forty three L M five six double zero P T C, इस मॉडल का रिव्यू आपको इस वीडियो में डिटेल में मिल जाएगा। आप L G का तैंतालीस इंच का L E D T V खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए। अगर आप हायर का चालीस इंच का बयालीस इंच का L E D T V खरीदना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो आपको इस चैनल पर ज़रूर मिल जाएगा। आप वीडियोकॉन चालीस इंच L E D T V खरीदना चाहते हैं तो उसका भी अलग सा सेपरेट वीडियो मैंने बनाए है। आप सैमसंग तैंतालीस इंच L E D T V खरीदना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। तो चलिए गाइस, इस L G के तैंतालीस इंच L E D T V के बारे में ऑल इन्फॉर्मेशन लेते हैं, उसका रिव्यू देखते हैं और इसके सभी फीचर्स और इसके सभी फीचर्स जान लेते हैं। सो गाइस, इस L E D T V का डिस्प्ले टाइप जो आता है वो स्मार्ट L E D T V में आता है। इसमें सपोर्टेड ऐप है Netflix Prime Video, Netflix Prime Video, Disney plus Hotstar, YouTube. ये टीवी इन सभी ऐप्स को सपोर्ट करती है। इस टीवी का ऑपरेटिंग सिस्टम है web O S smart T V. इस टीवी की रिजोल्यूशन है full H D nineteen twenty into ten eighteen pixels. इस टीवी में आपको दो साउंड देखने को मिलेंगे ट्वेंटी what के। इस टीवी का रिफ्रेश रेट जो है वो सिक्सटीन हर्ट्ज है। इस टीवी में आपको दो H D M I ports मिलेंगे और इसके साथ आपको one U S B port भी देखने को मिलेगा। इस टीवी का जो पैनल आता है वो I P S panel आता है। I P S panel मतलब आप अपने घर के लिए, हॉल के लिए टीवी खरीदना चाहते हैं तो ये टीवी आपके लिए बेस्ट है। I P S panel में एक सौ अस्सी डिग्री व्यूइंग एंगल होता है। इसमें आप एक सौ अस्सी डिग्री में कहीं से भी इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी देखेंगे तो आपको वो क्लियरली दिखाई दे रही होगी। इसके साथ दो स्पीकर आते हैं, दोनों स्पीकर टेन what के आते हैं, मतलब इसका साउंड आउटपुट ट्वेंटी what का है। इस टीवी का रैम है वन जी बी और इसकी स्टोरेज मेमोरी है फोर जी बी। इस टीवी के लिए आपको ए सी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट है वन सौ से दो सौ चालीस वोट की। इस टीवी के लिए कॉम्प्रेसिव वारंटी है वन ईयर और एडिशनल पैनल वारंटी है वन ईयर। सो गाइस, चलिए जल्दी से हम इसे अनबॉक्सिंग करते हैं, तो हम इसके sound quality and picture quality check करते हैं। इसके साथ आपको ये एक्सेसरीज में ये रिमोट कंट्रोल, दो बैटरीज एंड ये केबल दिए हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैनुअल भी दिया हुआ है, इसमें सभी डिटेल्स आई हुई है इस मॉडल की, इस ब्रांड की। आप इसे ज़रूर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसकी सभी डिटेल्स देख सकते हैं, इसका मॉडल नेम, प्रोडक्ट कोड और पावर कंजम्पशन, यहाँ पर आपको सभी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इससे वोल्टेज का इनपुट वायर, यहाँ पर आपको ये केबल इसे अटैच करनी है। इस टीवी के साथ आपको ये दो टेबल स्टैंड मिलते हैं, आप इसे टेबल पर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे आप एंटीना केबल अटैच कर सकते हैं और यहाँ पर आपको एवी केबल अटैच करने के लिए ए पॉइंट दिए हुए हैं। यहाँ पर आपको दो H D M I ports दिए हुए हैं और एक यू एस बी पोर्ट दिया हुआ है। यहाँ पर आप इसे बैक साइड से देख सकते हैं किस तरह से है। यहाँ पर आप एल जी टीवी का रिमोट देख सकते हैं, ये, ये इस forty three inch L E D T V का रिमोट है। चलिए गाइस, अब हम इसे ऑन करते हैं। यहाँ पर आप इसे फ्रंट से अच्छी तरह से देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको रिमोट कंट्रोल की सहायता से इसे ओके प्रेस करना है। लैंग्वेज में आप इसे इंग्लिश पर सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद आपको यहाँ पे ओके करना है। इस टीवी को आप वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वाईफाई सर्च दिखाई दे रहा होगा।
तो गाइज ये थी इसके ऑन करने की, मतलब इस इन सभी स्टेप को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए गाइज हम इसके कनेक्टिविटी ऑप्शन देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ये जो टीवी है वो टोटल स्मार्ट में आता है। सो गाइज पहले ही हमने इसे वाईफाई से कनेक्ट किया है। अगर आप नेक्स्ट टाइम करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसकी सेटिंग जान लीजिए। इसे आपको यहाँ ऑल सेटिंग में जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको वायरलेस कनेक्शन, इसके बाद यहाँ पर आपको पिक्चर, साउंड, प्रोग्राम, कनेक्शन यहाँ पर दिया हुआ है कनेक्शन, इसमें आप यहाँ पर वायरलेस कनेक्शन, इसके बाद वाईफाई कनेक्शन दिया हुआ है। ये यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपने वाईफाई ऑन किया है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर आपको कनेक्टेड की टिक मार्क दिए हुए हैं, मतलब ये वाईफाई कनेक्ट हो गया है। इसके बाद यहाँ पर आप इसे एग्जिस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी ऐप इंस्टॉल करना है तो यहाँ पर आपको गूगल प्ले स्टोर दिया हुआ है, यहाँ पर आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इस टीवी में आपको यूट्यूब चलाना है तो आपको एल जी स्टोर में जाना है। एल जी स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको यूट्यूब दिया हुआ है, यहाँ पर आप इसे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको यूट्यूब फर्स्ट टाइम आपको यूट्यूब डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे इंस्टॉल पहले करना पड़ेगा। टाइम आप इसे ऑन कर रहे हैं तो यूट्यूब इंस्टॉल हो गया है। इसके बाद यहाँ पर आपको उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सभी वीडियोस वगैरह देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी पिक्चर क्वालिटी चेक करते हैं। कॉपीराइट के रीज़न की वजह से मैं इसे ज़्यादा नहीं चला सकता।
Hi Natasha, I am a blogger. आपके केक पेस्ट्रीज के बारे में बहुत अच्छे रिव्यूज पढ़े हैं।
तेरी नजर ने क्या कर दिया, मैं रहता हूँ तेरे पास कहीं, तुझको मेरा एहसास नहीं, दिल कहता है कसम से कि थोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुमसे, कि ज्यादा भी होगा तुम्ही से।
तो गाइस, कॉपीराइट की रीज़न की वजह से मैं उन वीडियोस को ज़्यादा देर तक नहीं चला सकता, इसलिए मैं morya electronic चैनल पे हमारे कुछ वीडियो ऑन करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं morya electronics चैनल हमने सर्च किया है। यहाँ पर आप यहाँ पर आप इसकी पिक्चर क्वालिटी देख सकते हैं।
Hello guys, welcome to my channel Morya electronics. दोस्तों, इस चैनल पर हम किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाते, इसलिए मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये चैनल आपका है और आपके सपोर्ट की वजह से चलता है। इस चैनल पर आपको सभी इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं की जानकारी मिलेगी और सभी इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तुएं देखने को मिलेंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और आपको मेरी बाकी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। एक्वा एनर्जी वाटर सॉफ्टनर का मेन यूज है वो आपके हार्ड वाटर को सॉफ्ट बनाता है और अब कपड़ों को अच्छी तरह से क्लीन करता है। ये एक बेस्ट थिंग है इस वॉशिंग मशीन के साथ। इस वॉशिंग मशीन में आपको क्रेडल वॉश का एक अलग सा प्रोग्राम दिया हुआ है, मतलब इसमें आप बेबीज के कपड़े अलग से धो सकते हैं। आईबी की इस वॉशिंग मशीन में
गाइस, आज के इस वीडियो में हम क्राउन के पंद्रह इंच एलईडी टीवी के बारे में ऑल इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं, उसकी सभी डिटेल्स लेने वाले हैं। ये जो टीवी है ये पंद्रह इंच का है। आपका बजट अगर कम है तो आप उसमें से एक बेस्ट एलईडी टीवी कौन सा खरीद सकते हैं, तो इसके लिए एक, एक बेस्ट एलईडी टीवी है। ये आप देख सकते हैं, ये स्मार्ट सिस्टम में आता है।
आप इस चैनल पे नए हैं और आप सभी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस अपनी मनपसंद वस्तु के बारे में ऑल इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हाँ, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। So let's begin.
Hello guys, welcome back on our YouTube channel. इस वीडियो में हम सोनी के बेस्ट होम थिएटर के बारे में ऑल अबाउट रिव्यू लेने वाले हैं, उसकी साउंड क्वालिटी ये इस वीडियो में सब हम देखने वाले हैं। तो गाइस, आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए ताकि इसकी जो क्वालिटी है वो आप देख सकें।
सो गाइज, ये थी इसकी फीचर्स एंड इसकी इंफॉर्मेशन। ये टीवी आईपीएस पैनल के साथ आता है और इसका एक सौ अस्सी डिग्री व्यूइंग एंगल है। आप अगर आपके घर के हॉल के लिए टीवी लेना चाहते हैं तो ये टीवी आपके लिए बेस्ट है। गाइज, इस टीवी की प्राइस क्या है तो इसकी एम आर पी है forty two thousand rupees, but ये आपको थर्टी सिक्स थाउजेंड में मिल जाएगा। सो गाइज, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो आप कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। सो गाइज, आपको और बाकी हायर, सैमसंग, वीडियोकॉन इन सभी टीवीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए
तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको क्विक से नोटिफिकेशन मिल जाए। सो गाइज, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो कमेंट कीजिए। Thank you.